हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब। दोस्तों, diplomacy diplomacy कूटनीति कूटनीति क्या? दो या दो से ज़्यादा देशों के साथ अपने संबंध बनाने या बिगाड़ने या उनके साथ अपने हितों को आगे बढ़ाते हुए उसके साथ दोस्ती निभाने की एक कला, इसी को diplomacy कहते हैं। और वो कला जिस तरीके से हो उसी के अनुसार उस diplomacy के साथ वो शब्द जुड़ जाता है। जैसे कि अगर आप देखेंगे soft state diplomacy, hard power diplomacy और उसके बाद give and take diplomacy, trade diplomacy, religious diplomacy, जो भी वर्ड, और आज के दिन एक नया शब्द जो भारत ने ईजाद किया या यूँ कहें कि भारत जिसके ऊपर चल रहा है वो है vaccine diplomacy. तो ये vaccine diplomacy है क्या, इसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा। बहुत ज़्यादा मैं इसमें सिद्धांतों के रूप में नहीं जाऊंगा, एग्जाम्पल्स को लेकर आपको समझाने की पूरी कोशिश करूंगा, क्योंकि मेरा मानना यह है कि यदि एग्जाम्पल समझ में आ जाएं तो सिद्धांत यानी थ्योरी और प्रिंसिपल्स जो हैं वो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, यहाँ अगर आप लोग देखते हैं तो सबसे पहले एक बात समझ लीजिए, इंडिया और चाइना दुनिया के दो पॉपुलेशन वाइज सबसे बड़े देश, एक के पॉपुलेशन नंबर वन है और इंडिया हो सकता है क्रॉस कर गया हो या फिर कुछ दिन के अंदर क्रॉस कर जाएगा, यानी इंडिया नंबर ये फर्स्ट और सेकंड पोजीशन को लेकर बैठे हुए हैं पॉपुलेशन के मामले में। अगर एरिया वाइज भी देखोगे तो तीसरा और सातवां सबसे बड़ा देश अपने आप में कोई कम नहीं है। और अगर यहीं पर अगर देखेंगे दूसरी चीज़ों में तो दोनों के दोनों देश एशिया के अंदर एक दूसरे के पड़ोसी, और पड़ोसी होने के साथ साथ एशिया के पूरे इलाके के ऊपर अपना दबदबा बनाने के लिए कंपटीशन के अंदर चाइना जो है वो काफ़ी आगे निकल चुका है, लेकिन वो जानता है कि एशिया के अंदर अगर उसके लिए कोई पॉसिबल थ्रेट है तो वो है इंडिया। और जिस तरीके से इंडिया ग्रो ग्रो कर रहा है, जिस तरीके से इंडिया प्रोग्रेस कर रहा है और लगातार आगे बढ़ रहा है, जिस तरीके से इंडिया प्रोग्रेस कर रहा है, लगातार आगे बढ़ रहा है, डे बाय डे कॉन्टिन्यूसली आगे बढ़ रहा है, चाइना के लिए वो खतरा है। और चाइना के लिए सबसे बड़ा खतरा होने की वजह से चाइना इसे थ्रेट मानता है। यस, अगर आप देखेंगे तो एशिया, साउथ ईस्ट एशिया के, साउथ एशिया के अंदर, साउथ ईस्ट एशिया में और हर जगह पर इंडिया और चाइना आपस में भिड़े हुए नजर आते हैं। यहाँ पर चाहे आप अफगानिस्तान देखें, चाहे ईरान देखें, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, साउथ एशिया देखें, चाहे साउथ ईस्ट एशिया देखें, हर जगह पर इंडियन ओशियन देखें, हर जगह पर इंडिया और चाइना आमने सामने हैं। हालांकि साउथ ईस्ट एशिया से लेकर दूसरे देशों के साथ इंडिया जो है वो कहीं ना कहीं पिछड़ रहा है, क्योंकि चाइना का ट्रेड diplomacy बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन पावर के मामले में और दूसरों के मामले में इंडिया किसी भी मामले में चीन से बहुत ज़्यादा पीछे नहीं है, खासकर पावर के मामले में। ट्रेड के मामले में पीछे है क्योंकि हमारी पिछली सरकारों की कुछ गलती रही, नीतिगत पॉलिसी वाइज कोई ना कोई गलती ज़रूर रही जिसकी वजह से हम पीछड़ रहे पीछे रह गए। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप लोग देखेंगे कि फिर भी ताकत के मामले में आप किसी भी मामले में चीन से कम नहीं है। और जैसे कि आज खबर आई है कि गलवान, जिस जैसे कि आज खबर आई कि पेंगोंग सो लेक के फिंगर एट के पीछे जाने के लिए चीन राजी हो गया है, तो ऐसी सिचुएशन में इंडिया के लिए, लिए ये सबसे बड़ी खुशखबरी है, इंडिया के लिए सबसे बड़ी सक्सेस है कि इंडिया ने चाइना को पीछे हटा दिया और चाइना को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया और खुद एक इंच पीछे नहीं हटा। लेकिन अब सवाल यह है कि जब ये दोनों देश एक दूसरे से डोमिनेंस के मामले में, ताकत के मामले में बिल्कुल जिसे कहते हैं एक दूसरे को थ्रेट मानते हैं, या खासकर चीन के मामले में देखें तो चीन पाकिस्तान, चीन इंडिया को काफी ज्यादा थ्रेट मानता है। उसके पीछे रीजन देखिए कि चाइना की जो पूरी इकोनॉमी है वो ट्रेड बेस्ड इकोनॉमी है, और व्यापार बेस्ड इकोनॉमी में देखेंगे तो चीन से निकलने वाले दो रूट जो होते थे उन्हें सिल्क रूट कहा जाता था। एक ये सिल्क रूट है, एक ये सिल्क रूट है, और ये ओशियन का भी एक जिसे कहते हैं सिल्क रूट की फॉर्म में ही था। और सिल्क रूट इनका नाम ही क्यों पड़ा, क्योंकि चीन से जो रेशम, रेशम का व्यापार सबसे ज्यादा होता था। अब ऐसी सिचुएशन में अगर आप देखेंगे तो यहां ये पूरे का पूरा जो रूट है, ये जो सी रूट है, सी रूट, ये पूरे का पूरा इंडिया के नीचे से होकर जाता है। और ये रियलिटी है कि इंडिया इस पूरे इलाके के अंदर इस हद तक डोमिनेट करता है कि कुछ कहने की हद नहीं। इंडिया अपने आप में एक बड़ा देश है और शुरू से जब से जब जब चाइना का राइज हुआ है उसके साथ साथ इंडिया का राइज हुआ है, और इंडिया ने ट्रेड के मामले में चाइना को कंट्रोल किया है या कम से कम उसको एक बहुत अच्छा चैलेंज पोज किया है। अब ऐसी सिचुएशन में अगर इंडिया ने चैलेंज पोज किया है चाइना को, तो चाइना को आज भी एक डर है। हालांकि 1962 वॉर के अंदर अगर आप लोग देखेंगे तो चाइना ने इंडिया को बुरी तरह हराया था, लेकिन 1962 वॉर के बारे में चाइना भी एक चीज में कंफर्म है कि इंडिया पूरी ताकत से नहीं लड़ा, और यहां तक कि यह कहा जा सकता है कि पूरे मन से नहीं लड़ा। अगर उसने थोड़ी सी भी पॉलिसी अच्छी की होती और इस रूट के इस रास्ते को काट दिया होता तो चीन घुटनों पे आते हुए दो दिन लगाता। लेकिन हमारे प्रधानमंत्री ने समझदारी दिखाई या गलती करी, मैं उसके मामले में नहीं जा रहा, अपनी अपनी बहस का एक इशू है, इसके ऊपर फिर कभी डिस्कशन करेंगे। अपनी परिस्थितियों को देखते हुए उन्होंने जो भी डिसीजन लिया हो, लेकिन भारत ने सख्त कदम नहीं उठाया और चीन के इस, चीन के अगेंस्ट ये वाली स्टेप नहीं उठाई, और उसका असर ये हुआ कि हमें बहुत बुरी तरह हारना पड़ा। लेकिन चीन भी इस चीज़ को अच्छे तरीके से जानता है कि भारत ने ना तो एयरफोर्स का ढंग से इस्तेमाल किया था और ना ही नेवल फोर्स का इस्तेमाल किया था, नेवी का इस्तेमाल किया था। अगर भारत नेवी का इस्तेमाल करके चीन से चीन को जहाने वाले, जाने वाले जहाज़ों को इस एरिया में रोक देता तो यकीन मानिए पूरी की पूरी चीन की इकोनॉमी 10 दिन के अंदर कोलैप्स कर जाती। इस चीज़ को चीन आज भी समझता है कि इंडिया इतना ताकतवर हो गया है, बासठ वाला इंडिया नहीं रहा, वो इस रास्ते को रोकते हुए देर नहीं लगाएगा। और यही कारण है कि चीन की सबसे बड़ी चिंता का विषय यही है। इंडिया चीन के लिए सबसे बड़ी थ्रेट है, भले ही वो इस चीज़ में माने या ना माने। और तब तक इंडिया थ्रेट नहीं था जब तक कि इंडिया का राइज एज अ पावर नहीं हुआ था। लेकिन जैसे जैसे चीन का राइज हुआ, दुनिया के दूसरे देशों ने इंडिया की तरफ देखना शुरू किया और इंडिया के अंदर ताकत आनी शुरू हुई। मतलब इंडिया पहले भी पावर था, ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है, लेकिन अब इंडिया को एक इंपॉर्टेंस, स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस मिलनी शुरू हुई, जिसकी वजह से दुनिया के देशों ने इंडिया को सपोर्ट करना शुरू किया और इंडिया और ज़्यादा मजबूत, पहले मजबूत था और अधिक मजबूत होकर उभरा। अब ऐसी सिचुएशन में जब मजबूत होकर उभरा तो सबसे बड़ी बुरी चिंता चीन के लिए है। चीन के जो सपने हैं world power, super power, number one power बनने के, वो कहीं ना कहीं पलीता लगता हुआ नजर आता है जब इंडिया का राइज होते हुए नजर आता है। उसके सर के ऊपर बैठा हुआ इंडिया जब नजर आता है। तो यही रीजन है चाइना ने एक स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स नाम की पॉलिसी बनाई और इस स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स में अगर आप लोग देखोगे तो इंडिया के चारों तरफ, इंडिया के चारों तरफ कुछ ना कुछ ऐसे पोजीशंस के ऊपर अपनी नेवी फो नेवी या किसी दूसरे तरीके से एक एस्टेब्लिशमेंट बना लेना ताकि इंडिया को काउंटर करते हुए उसे देर ना लगे। जैसे अगर आप देखोगे तो जिबूती में चाइना है, यहाँ पर इराक के अंदर चाइना का कुछ बेस है, इसके बाद क्या नाम है पाकिस्तान का ग्वादर पोर्ट तो मशहूर हो ही चुका है, इधर से मालदीव्स में हम्बनटोटा, चिटगांव से लेकर सितवे से लेकर कोको आइलैंड से लेकर थाईलैंड के पोस्ट के ऊपर लगाकर हर जगह पर अगर आप लोग देखते हैं, हर जगह पर अगर आप देखते हैं, यहाँ पर केन्या से लेकर तंजानिया के अंदर भी चाइना का एक बेस है। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आप देखेंगे तो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स इसी को कहा जाता है, मोतियों की माला, कि इंडिया को चारों तरफ से घेर लो कि कल को अगर कोई लड़ाई हो तो आप चारों तरफ से इंडिया की तरफ इस तरीके से बढ़ो, उसे काउंटर करो कि इंडिया समझ ही ना पाए या फिर आगे कम से कम आपका रास्ता ना रोक पाए। अब क्योंकि इंडिया रास्ता ना रोक पाए तो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स है। अब ऐसी सिचुएशन में ये एक चाइना की डिप्लोमेटिक विक्ट्री थी, चाइना की एक डिप्लोमेटिक विक्ट्री थी, चाइना की एक तरीके से कूटनीतिक ताकत थी जो साफ दिखाई दे रही थी, कूटनीतिक ताकत साफ दिखाई दे रही थी, जिसके अकॉर्डिंग क्या था कि इंडिया को चारों तरफ से घेरने में चीन कामयाब हो गया और इसके अंदर उसने डेट ट्रैप पॉलिसी चलाई। डेट ट्रैप पॉलिसी का मतलब, या फिर जिसे आप कहेंगे चेक बुक पॉलिसी चलाई, और इस चेक बुक पॉलिसी का मतलब है छोटे-छोटे देशों को इतना कर्जा दे दो कि वो वापस ना दे पाए, छोटे-छोटे देशों को इतना कर्जा दे दो कि वो वापस ना दे पाए, और जब वो वा-, वो कर्जा वापस ना हो तो अपनी मनचाही जगह उनसे छीन लो। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे पाकिस्तान को 65 बिलियन या 72 बिलियन डॉलर का कर्जा दे रखा है पाकिस्तान, आज क्या अगले 20 साल तक भी, अगले, अगली उनकी 20 पुश्तें भी इस कर्जे को जल्दी से नहीं उतार पाएंगी और वो धीरे-धीरे पाकिस्तान के चंगुल में फंसता जा रहा है। नतीजा क्या, ग्वादर पोर्ट दे दो और बहुत सारे इंपॉर्टेंट आइलैंड्स वो भी दे दो। नतीजा क्या होगा, पाकिस्तान को वो सरेंडर करना पड़ेगा। चीन, श्रीलंका सबसे बड़ा एग्जांपल है, हम्बनटोटा पोर्ट 99 इयर्स के लिए श्रीलंका से छीन लिया गया। मॉरिशस से भी, सॉरी, मालदीव से भी इसी तरीके की डील्स चल रही हैं और उससे भी कुछ ना कुछ आइलैंड्स लेने की बात चल रही है। चिटगांव पोर्ट डेवलप करने के लिए बांग्लादेश को कर्जा दिया जा रहा है, म्यांमार को भी सितवे पोर्ट डेवलप करने के लिए कर्जा दिया जा रहा है और कोको आइलैंड्स जो है म्यांमार से ले लिए गए हैं। और इस तरीके से चाइना जो है कर्जा बांट बांट कर, या यूं कहें कि अपने कर्ज के जाल में हमारे हिंदुस्तान के पड़ोसियों को फंसा कर, पूरे के पूरे हिंदुस्तान, पूरे के पूरे मतलब हिंदुस्तान के पड़ोसियों को फंसा कर उनके इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक लोकेशंस पर कब्जा किया जा रहा है और वहां से इंडिया को घेरने की कोशिश की जा रही है। दुश्मनी जबरदस्त है, कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है और यही एक रीजन है क्योंकि दुश्मनी जबरदस्त है तो आप देख सकते हैं कंटिन्यूअसली चल रहा था और इंडिया के ऊपर चाइना डोमिनेट कर रहा था। ऐसे में आ गया सन 2020, गजब, पूरी दुनिया को खांसी जुकाम, कोरोना, पूरी दुनिया को खांसी जुकाम, कोरोना। और कहां तो पूरी दुनिया को आप लोग देखेंगे लाल रंग के अंदर रंगी हुई नजर आ रही है। ऐसा लगा कि पूरी दुनिया जो है वो इस टाइम बीमार पड़ चुकी है, पूरी दुनिया बंद है, लॉकडाउन है, सिचुएशन समझ में नहीं आ रही क्या हो रही है। और चाइना को ऐसा माना जा रहा है, दुनिया का एक बड़ा हिस्सा ये मानने के लिए हंड्रेड परसेंट तैयार है कि असलियत में कोरोना वायरस चीन की ही चाल है, ताकि दुनिया की बड़ी से बड़ी इकोनॉमीज कोलैप्स कर जाएं और सारी की सारी सिचुएशंस जो हैं वो चाइना के फेवर में आए। और चाइना जो कि एक्सपोर्ट हब बन चुका है, अब पूरी दुनिया को अपना सामान बेचेगा। पूरी दुनिया की इकोनॉमी कोलैप्स करेगी और चाइना इसमें अपना सामान बेचेगा। और ऐसी सिचुएशंस देखने को भी मिल रही है। अगर आप यूरोपियन कंट्रीज़ को देखें, अमेरिका, कनाडा को देखें, ब्राज़ील को देखें, देखें, ऑस्ट्रेलिया को देखें और दूसरे देशों को देखें, तो आपको समझ में आएगा कि पूरी दुनिया पस्त थी और चीन जो है उनकी फैक्ट्रियां चल रही थी। दुनिया का एकमात्र देश जिसने पॉजिटिव ग्रोथ शो करी, इकोनॉमी ग्रो करी, उसकी कम नहीं हुई, उसकी इकोनॉमी ग्रो हुई। अब ऐसी सिचुएशन में अगर उसकी इकोनॉमी ग्रो हुई, कम नहीं हुई, तो कोई ना कोई तो रीज़न होगा दोस्तों। तो वो रीज़न क्या था? वो रीज़न असलियत में वो तो अभी तक दुनिया के सामने नहीं आया। बस दुनिया में बड़ा हिस्सा, यहाँ तक कि मैं भी मानता हूँ कि शायद चीन की कोई चाल थी। अगर चाल नहीं भी थी तो जिस तरीके से उसने वुहान वायरस को रोकने की, ढकने की कोशिश करी, दुनिया को इसकी इंफॉर्मेशन नहीं दी, और उसकी एक चाल की वजह से, एक घटियापन की वजह से, जो हर चीज़ को दबा के रखने की, चाइना इसकी आदत है शुरू से हर चीज़ को दबा के रखने की, छुपा के रखने की, हर चीज़ को छुपा के रखने की जो आदत थी, उसके चलते, हर चीज़ को छुपा के रखने की जो आदत थी, उसके चलते चाइनीज़ लोगों ने क्या किया, चाइनीज़ लोगों ने, चाइनीज़ गवर्नमेंट ने कोरोना की इंफॉर्मेशन को भी छुपा के रखा कि कहीं उनको असर ना हो जाए, और इन्फेक्शन लेके लोगों को पूरी दुनिया के अंदर फैल जाने दिया। नतीजा क्या हुआ, पूरी दुनिया के अंदर कोरोना फैल गया, लाखों लोग मर गए। जब कोरोना से लाखों लोग मरे तो नेगेटिविटी ऑफ चाइना एकदम से फैल गई। पूरी दुनिया चीन के खिलाफ, एकदम से चाइना के अंदर नेगेटिविटी फैली। उसका असर ये था कि दुनिया के अंदर एक माहौल बन गया चीन के विरोध में। चीन ने पूरी दुनिया को घाव दिया, चीन के विरोध में माहौल बना और उसी माहौल का असर था। माहौल जब बन गया तो यहां भाई घाव के ऊपर मरहम लगाने के लिए इंडिया आया। और इंडिया की यहां पर किस्मत अच्छी थी। किस्मत अच्छी ये थी कि दुनिया की सबसे बड़ी फार्मेसी इंडस्ट्रीज, फार्मा इंडस्ट्रीज और फार्मेसी इंडिया के पास है। दुनिया की सबसे ज़्यादा दवाइयाँ इंडिया में बिकती हैं, इंडिया में बनती हैं, और पूरी दुनिया को जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करने वाली दवाइयाँ हैं वो इंडिया से एक्सपोर्ट होती हैं। मैन्युफैक्चरिंग से लेकर हर चीज़ इंडिया के अंदर ज़बरदस्त लेवल पर है। वैक्सीन डेवलपमेंट के अंदर इंडिया नंबर वन पे है। ऐसी सिचुएशन में अगर आप लोग देखोगे, जिसने घाव दिया उससे नफरत थी, तो जिसने दवा लगाई उससे प्रेम होगा। इंडिया की सरकार यहाँ कैपेबल है और कैपेबल जब गवर्नमेंट हो, इंडिया की जो गवर्नमेंट कैपेबल हो, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कैपेबल गवर्नमेंट ने कैपेबल स्टेप उठाया और बहुत ज़बरदस्त स्टेप उठाया और यहीं से इंडिया की जो सबसे बढ़िया स्ट्रेंथ थी उसको वैक्सीन diplomacy के रूप में इस्तेमाल किया। वैक्सीन diplomacy के रूप में इस्तेमाल किया। जब पूरी दुनिया बीमार थी, त्राहिमाम त्राहिमाम मचा हुआ था, पूरी दुनिया के अंदर शोर शराबा मचा हुआ था, समझ में नहीं आ रहा था क्या करेंगे, ऐसी सिचुएशन के अंदर पूरी दुनिया जब रो रही थी, ऐसे में उन्हें मलहम लगाने का काम, उन सब पर मरहम लगाने का काम इंडिया ने किया। दुनिया के दो देशों को वैक्सीन बना बना के बेचना शुरू किया, भेजना शुरू किया और बहुत से अपने दोस्तों को तो फ्री में भेजी। अगर आप देखेंगे तो मोरक्को को 20 लाख, अफगानिस्तान को 5 लाख, बांग्लादेश 20 लाख, नेपाल 10 लाख, भूटान 1.5 लाख, म्यांमार 15 लाख, श्रीलंका 5 लाख, मालदीव्स 1 लाख, मॉरिशस 1 लाख, ब्राज़ील 20 लाख और न जाने कितनी ज़बरदस्त वैक्सीन्स जो हैं दुनिया के 100 से ऊपर देशों को बेचनी भेजनी शुरू करी। ये डाटा पुराना है जो आपको दिखाया जा रहा है, पुराना इन द सेंस बहुत ज़्यादा पुराना भी नहीं, जनवरी एंड 27 जनवरी तक का डाटा है। इस तरीके से जब भर भर के वैक्सीन्स को भेजा गया, इस तरीके से भर भर के जो वैक्सीन्स को भेजा गया और दुनिया के बहुत सारे देशों को गिफ्ट दी गई, उसका असर देखने को मिला। अगर गिफ्ट का आप लोग नंबर देखते हैं कि इंडिया ने कौन से देश को कितने गिफ्ट दिए, तो यहाँ पर आपको नजर आएगा कि असलियत में गिफ्ट टू our neighbours, हमारे पड़ोसियों को क्या-क्या गिफ्ट दिए। तो अगर आप लोग देखेंगे तो बहरीन 1 लाख, सेशल्स 50,000, मॉरिशस 1 लाख, मालदीव्स 1 लाख, श्रीलंका 5 लाख, म्यांमार 15 लाख, भूटान 1.5 लाख, नेपाल 10 लाख, बांग्लादेश 10 लाख। अब diplomacy क्या है? diplomacy यही तो है दोस्तों। diplomacy के लिए कोई और थोड़ी आपको डेफिनेशन देनी पड़ेगी। diplomacy यही है कि असलियत में यहाँ मैंने वो नाम लिखे हैं जिनको इंडिया ने वैक्सीन एक्सपोर्ट करी, और यहाँ मैंने वो नाम लिखे हैं जिनको जिनके जिनके जिन देशों के अंदर चाइना ने अपने मिलिट्री और नेवल बेस बना रखे हैं। जैसे भाई पाकिस्तान को छोड़ दो, ये तो जन्मजात हमारा दुश्मन है, ये तो मर भी रहा हो तो आंसू मत बहाना, इतना घटिया देश है, समझे। ये मर रहा हो, अकाल पड़ रहा हो, एटम बम फट जाए, सब कुछ हो जाए, मैं तो कहता हूँ इंडिया वालों को वहां पर है ना आंसू तो छोड़ो, के आंसू बहाने को तो छोड़ो, क्योंकि जानवर और भर रखे हैं यार उसमें, और जो लोग हैं वो अपने देश की सरकार को ये कहने को तैयार नहीं कि दुनिया में आतंकवाद एक्सपोर्ट मत करो। वायरस है वो लोग, चलते फिरते वायरस है दुनिया के लिए, तो इनको मरने दो। पाकिस्तान को छोड़ दिया जाए तो अगर आप लोग देखोगे तो सबसे पहले आपने सेशल्स, जहां पर आपके मिलिट्री बेस बने हुए हैं गार्लैंड ऑफ डायमंड्स के लिए, मालदीव्स, भाई सेशल्स को पचास हज़ार, छोटा सा देश है, पचास हज़ार वैक्सीन दे दी, खुश हो गया। मालदीव चार लाख की पॉपुलेशन है, एक लाख वैक्सीन दे दी, यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट को तुम लोगों ने वैक्सीन पहुंचा दी, बहुत बढ़िया। इसके बाद मालदीव्स के बाद श्रीलंका पाँच lakh vaccine, पाँच lakh vaccine free of cost gift में, और वो भी अपने हवाई जहाज से भेजी। उसके बाद आ जाओ म्यांमार, पंद्रह लाख वैक्सीन, म्यांमार पंद्रह लाख, बांग्लादेश बीस लाख वैक्सीन, नेपाल दस लाख। नेपाल से कितनी ज़्यादा ताकत लगाई है चाइना ने, ज़बरदस्त, चाइना ने ज़बरदस्त ताकत लगाई, जिसकी वजह फिर भी नेपाल को एक बार दस लाख वैक्सीन भेजने का मतलब सरकार तो बल्लियां उछल रही है, पीएम ओली जो हैं वो तो बल्लियां उछल रहे हैं, और जिस तरीके से वो वैक्सीन का इस्तेमाल करेंगे अपने फेवर के अंदर, गजब है, बहुत गजब। और यही चीज़ उसके बाद अगर आप भूटान को देखोगे, वो तो अपना बड़ा भाई है, अपना दोस्त है, अपने सर का ताज है, उसको भी डेढ़ लाख वैक्सीन। सोचने वाली बात है, जहां जहां चाइना ने पैसे खर्च किए थे, बांग्लादेश, म्यांमार, नेपाल के अंदर, यहां तक कि अफगानिस्तान से भी अभी खबर आ चुकी है, इन मेन मेन देशों के अंदर इंडिया ने वैक्सीन भेजी। इन्हें चाइना ने कर्ज के जाल में फंसा रखा है, दुनिया को घाव दिए, इंडिया, इंडिया ने मरहम लगाया। इसी को कहा जाता है vaccine diplomacy. लोगों के अंदर एक पॉजिटिव अप्रोच गई, पॉजिटिव अप्रोच। ऐसा नहीं है इंडिया ने कोई दूसरी कोशिश नहीं करी थी। कोरोना से पहले अगर आप लोग देखोगे तो यहां पर अजम्पशन आइलैंड सेशल्स में देखोगे, ओमान के अंदर देखोगे, चाबहार पोर्ट देखोगे, इंडोनेशिया देखोगे, सिंगापुर देखोगे, मलेशिया देखोगे, जापान देखोगे, म्यांमार, मंगोलिया देखोगे, इंडिया ने भी चाइना को घेर के खड़ा कर रखा है। इंडिया इतना कमज़ोर नहीं है और बाईस पच्चीस देशों का एक ग्रुप बना हुआ है जो पूरे का पूरा इंडिया के सपोर्ट में हमेशा है, और बाईस से पच्चीस देश इंडिया के सपोर्ट में है, चाइना के सपोर्ट में इतने ज़्यादा कुछ भी नहीं है। इंडिया ने वहां तो diplomacy दिखाई, वहां तो डिप्लोमेटिक विक्ट्री थी, लेकिन जिस तरीके से चाइना के दिए हुए घावों के ऊपर इंडिया ने मरहम लगाई, चाइना के दिए हुए घावों के ऊपर इंडिया ने मरहम लगाई, उसका असर ये था, उसका जबरदस्त असर ये था कि इंडिया की जो सॉफ्ट पावर diplomacy है वो पॉजिटिव होकर उभरी, लोगों का इंडिया में भरोसा उभरा और कि इंडिया सपोर्ट कर सकता है, इंडिया कॉम्पिटेंटली खड़ा हो सकता है। और यही तो रीजन है कि चाइना फॉलोज। ये जब स्टेप आता है कि now China follows India's western diplomacy, अब चाइना को चिढ़ मची कि भाई वो तो पीछे रह गया। अब जब चाइना को चिढ़ मची या चाइना को चिढ़ हुई कि वो पीछे रह गया, वो इतनी ज़्यादा दिन तक पीछे नहीं रह सकता, रहना चाह, रह सकता था, या फिर वो ज़्यादा दिन तक इस चीज़ को झेल नहीं पाता, इसलिए उसने भी इंडिया की vaccine diplomacy को काउंटर करने के लिए अपनी वैक्सीन्स को दुनिया के देश, दूसरे देशों को भेजना शुरू किया। और जैसे ही दुनिया के दूसरे देशों को भेजना शुरू किया, उसकी सबसे बड़ी वैक्सीन प्रोडक्शन कंपनी साइनोवैक ने अपनी वैक्सीन दी। लेकिन जैसे ही वो वैक्सीन ब्राज़ील पहुंची, जैसे ही वो वैक्सीन ब्राज़ील पहुंची, उसके ट्रायल के अंदर ही 54.3% लोगों के ऊपर ही पास हो पाई, बाकी जगह फेल हो गई। ब्राज़ील ने ट्रायल बीच में ही रोक के नमस्ते कर दिया। हालांकि बाद में खबरें ये हैं कि ब्राज़ील मान गया है और थोड़े बहुत ट्रायल्स के लिए परमिशन दे दी है और दुनिया के 14 छोटे बड़े देशों के अंदर चाइना की वैक्सीन चल रही है, लेकिन इंडिया का जो ग्राफ है वहाँ पर अबव 100 पहुँच चुका है। यहाँ तक कि डब्ल्यू एच ओ ने भी इंडिया की वैक्सीन को परमिशन ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि वेरी गुड, इंडिया की वैक्सीन बहुत अच्छी है, आप लगवा सकते हो। डब्ल्यू एच ओ से ग्रीन सिग्नल मिलने का मतलब ये है पूरी दुनिया के अंदर इंडिया की वैक्सीन चलेगी, लेकिन चाइना, सोचकर देखिए, पाकिस्तान के अंदर 5 लाख वैक्सीन भेजने की बात हुई, पाकिस्तान के अंदर 5 लाख वैक्सीन भेजने के लिए भेजी नहीं, ये कहा कि हम तुम्हें दे देंगे सस्ते दामों पर, ले खुद जाओ। खैर पाकिस्तान तो एक बेशरम देश है, उसको तो अगर यूं कहा जाए, कुछ भी कहा जाए कम है, क्योंकि वो वायरस है। Pakistan is like a virus and Pakistanis are virus to this world. अगर दुनिया के अंदर बर्बादी होगी तो वो पाकिस्तान की वजह से होगी। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे, अगर दूसरी तरफ देखेंगे तो नेपाल, सोच कर देखिए, नेपाल के अंदर इंडिया ने 10 लाख वैक्सीन भेज दी। अब चाइना को आया एक उतावलापन आया, एक नर्वसनेस आई कि यार इंडिया तो बाजी मार जाएगा, और इंडी नेपाल के लोगों में जो इंडिया की नेगेटिविटी इतने सालों में उसने मेहनत करके बनाई वो सारी पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगी। भाई इंडियन वैक्सीन लग रही होगी और लोगों की जान बच रही होगी तो ऑब्वियस सी बात है नेपाल को, नेपाल के अंदर एक पॉजिटिव अप्रोच इंडिया के लिए डेवलप होगी, और जैसे ही वो पॉजिटिव अप्रोच डेवलप होगी चाइना का किया धरा जो है वो ज़ीरो हो जाएगा। सरकार को भी मजबूरी के अंदर इंडिया के फेवर में आना पड़ेगा, और जो इतना पैसा नेपाल के अंदर लगा रखा है वो ज़ीरो। ऐसे में आप लोगों को याद होगा थोड़े दिन पहले मैंने वीडियो बनाई है जिसके अंदर नेपाल की सरकार जो है, नेपाल के विदेश मंत्री प्रदीप ग्यावली को चाइना के विदेश मंत्री धमकी देते हुए नजर आ रहे हैं। ये कह रहे हैं कि आप हमारी वैक्सीन को पास कर दो, बाकी डाटा बाद में भेज देंगे। बिना डाटा के पास कर रहे हैं, दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ तक अंजाम भुगतने के लिए तैयार होने की कोशिश कर रहे हैं, धमकाने की कोशिश कर रहे हैं नेपाल को। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर नेपाल को धमकाने की कोशिश कर रहे हैं और इंडिया फ्री में वैक्सीन भेज रहा है, किसकी तरफ आना चाहिए समझदार इंसान को? भाई नेपाल ने एक पॉजिटिव अप्रोच दिखाई, नतीजा क्या कि इंडिया के फेवर में एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स नज़र आना शुरू हो चुका है और इंडिया ने नेपाल को और अपने बाकी सभी पड़ोसी देशों को भरोसा दिया है कि चिंता मत करो, तुम सबको वैक्सीन की कमी नहीं होगी और जुलाई तक तुम्हारी सारी पॉपुलेशन को वैक्सीन लगा देंगे। अब चाइना यहीं पर उलझा हुआ है, फ्रस्ट्रेटेड है, और इसीलिए इंडिया की diplomacy के सामने चाइना को ये समझ में नहीं आ रहा कि वैक्सीन diplomacy का आउटकम, क्योंकि जिस फायदे को चाइना ने कमाने की कोशिश करी थी वो सारा फायदा चाइना की जगह इंडिया को मिल रहा है वैक्सीन और मेडिकल इक्विपमेंट्स के नाम का। इंडिया का ग्राफ अगर बढ़ेगा तो उतना ही नुकसान चाइना को होगा, और अगर उतना ही नुकसान चाइना को होगा तो समस्याएं बढ़ती चली जाएंगी, समस्याएं हद से ज़्यादा आ जाएंगी। और यही कारण है और यही कारण है कि इंडिया जो है वो इस समय पर डोमिनेट कर रहा है और इसकी इस पॉलिसी के सामने चाइना जो है वो पस्त है। हालांकि मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि ज़्यादा दिन तक ये पॉलिसी बहुत लंबे समय तक तब तक कामयाब नहीं हो पाएगी जब तक कि इंडिया इस स्टेप, इस पॉलिसी का फ़ायदा लंबे स-, अ, इंडिया बहुत ज़्यादा लंबे समय तक इसका फ़ायदा नहीं उठा पाएगा। तीन चार साल तक इसका इम्पैक्ट ज़रूर रहेगा। लेकिन इंडिया को ये जो एज मिली, इसको, इसका, इसको कंटिन्यू करके अगले दूसरे लेवल्स पर भी इंडिया अपनी गेम को खेल सकता है और इंडिया अपने एक्सपै-, जो सिस्टम है उसे एक्सपैंड कर सकता है। वो चाइना, भाई चाइना पैसा इस समय ज़्यादा है, आपसे पाँच गुना बड़ा इकोनॉमी है, positive, uh, balance of, uh, trade balance, वो जो डेफिशिट, वो जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है वो उसके फेवर में है, पॉजिटिव है, पैसा दुनिया का वहाँ इकट्ठा हो रहा है। इंडिया अभी ग्रोइंग स्टेज में है। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आप लोग देखेंगे तो सिचुएशन जो है वो इंडिया के फेवर में ज़्यादा है चार पाँच साल तक, तीन साल तक कम से कम। और ऐसी सिचुएशन में इंडिया को अपनी पॉलिसी को और ज़्यादा मजबूत करके अपने आप को और उभार कर मजबूत करके उभारने की कोशिश करनी चाहिए। हालांकि अभी चाइना पस्त है, लेकिन हमेशा के लिए यही पॉलिसी काम आएगी ऐसा नहीं है। That is luck by chance कि आपका फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री बहुत मजबूत था और इसने पूरी दुनिया के एक फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड का तमगा जो हासिल किया था उसे पूरा करने की कोशिश कर रहा है और अब दुनिया के अंदर एक इमेज बनाने की कोशिश कर रहा है कि दुनिया की सबसे ज़्यादा वैक्सीन क्या, अब दवाइयाँ वही बना सकता है और ज़्यादा दूसरे ऑर्डर्स भी मिलने शुरू हो जाएंगे। लेकिन इंडिया की इस फार्मा इंडस्ट्री की एक कमज़ोरी भी है, इंग्रीडियंट्स की, कि चाइना जो है इंडिया की फार्मा इंडस्ट्री में जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं जिनसे यहाँ पर दवाइयाँ बनती हैं, वो सारे के सारे मैक्सिमम इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो चाइना में बनते हैं। इंडिया में अभी उन इंग्रेडिएंट्स का प्रोडक्शन और सब चीज़ें शुरू नहीं हो पाई हैं, जो कि इंडिया की फार्मा इंडस्ट्री की सबसे बड़ी कमज़ोरी है। हालांकि आपकी भारत सरकार जो है वो इसके ऊपर बहुत मेहनत कर रही है कि जो इंग्रेडिएंट्स भी चाइना से मंगवाने पड़ रहे हैं वो इंग्रेडिएंट्स भारत में ही क्यों ना प्रोड्यूस कर लिए जाएं, उनके सिस्टम को ही भारत में क्यों ना बना दिया जाए। लेकिन उसके लिए समय लगेगा, लेकिन वो समय लगेगा लेकिन बन सकता है। ये चीज़ भारत सरकार ने अगर नोटिस कर ली है तो उम्मीद करेंगे कि भारत सरकार इसके अंदर भी कुछ ना कुछ अच्छा रिस्पॉन्स दिखाएगी। और रही बात diplomacy की, तो diplomacy है समय के अनुसार बदलती रहती है। अभी की diplomacy में भारत जो है वो एक ऊपर का हाथ, मतलब एक दबदबा बनाकर चलता हुआ नजर आ रहा है। देखते हैं ये आगे कब तक रहेगा और चीन कब तक इस दबद-, दबाव में बना रहेगा। तब तक के लिए धन्यवाद।